राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां चंद्रबदनी। मित्रों, चंद्रबदनी भक्तिरस चैनल के माध्यम से मैं पंडित दीपक उपाध्याय देवभूमि उत्तराखंड से आपके अपने चैनल चंद्रबदनी भक्तिरस चैनल में आप सभी का पुनः हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन करता हूं और आद्य शक्ति मां भगवती जगतजननी से करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि मां भगवती आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें, आपके जीवन में जो है खुशियों की लहर हो, आपका जीवन आनंदमय हो, यही मां भगवती से करबद्ध प्रार्थना करता हूँ। तो चंद्रबदनी भक्तिरस चैनल के माध्यम से आज का जो हमारा वीडियो होगा वह होगा कर्क राशि के जातकों के लिए आने वाला सप्ताह 3 अप्रैल से लेकर के 9 अप्रैल 2023 तक का यह सप्ताह कैसा रहेगा कर्क राशि के जातकों के लिए। वीडियो के अंतिम भाग में जो है एक सुंदर सा उपाय भी आपको बताया जाएगा, तो आप वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें। वीडियो को अपने इष्ट मित्रों तक शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि इस प्रकार की अन्य वीडियो भी समय समय अनुसार आप तक पहुंचते रहें। क्योंकि चंद्रबदनी भक्ति रस चैनल के माध्यम से हम वार्षिक राशिफल, मासिक राशिफल, साप्ताहिक और दैनिक राशिफल के वीडियो जो हैं समय समय अनुसार आपको अवगत कराते रहते हैं या आपको उपलब्ध कराते रहते हैं। तो आप जो हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप हमारे वीडियो से लाभान्वित हो सकें। तो बात करते हैं कर्क राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह। तो कर्क राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह जो है बहुत ही आनंददायी होने वाला है। इस सप्ताह आपको करियर कारोबार में मनचाही प्रगति देखने को मिलेगी। इस सप्ताह जो है आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होने वाली हैं। पूरी मनचाही जो आपकी प्रगति है वह आपको देखने को इस सप्ताह पूर्ण रूप से मिलते हुए दिख रही है। यदि आप लंबे समय से कारोबार में विस्तार की योजना बना रहे थे, कारोबार को बढ़ाना चाह रहे थे, तो इस सप्ताह जो है उसके लिए बहुत अच्छा यह समय है। इस सप्ताह आपकी जो योजना है वह साकार होते हुए नजर आएगी। व्यवसाय में मनचाही सफलता एवं लाभ आपको मिलेगा। इस सप्ताह जो है अपने व्यापार में मनचाहा सफलता आपको प्राप्त होगी और मनचाहा लाभ आपको इस सप्ताह मिलता हुआ दिख रहा है। शासन प्रशासन से जुड़े किसी प्रभावी व्यक्ति की मदद से आपका जो लंबे समय से अटका काम था वह भी पूरा होता हुआ दिख रहा है। इस सप्ताह जो है शासन प्रशासन का कोई प्रभावी व्यक्ति जो है आपकी मदद करेगा, आपकी उससे मुलाकात होगी और आपके संबंध उसके साथ इतने अच्छे हो जाएंगे कि वह आपकी मदद करेगा और लंबे समय से जो आपके कार्य अटके हुए थे वह कार्य आपके पूरे हो जाएंगे। तो उस व्यक्ति की मदद से जो है वह जो व्यक्ति है उस व्यक्ति की मदद से आपके पूरे काम जो है पूर्ण होते हुए दिख रहे हैं। नौकरी पेशा करने वाले जो कर्क राशि के जातक हैं उनका इस सप्ताह जो है प्रमोशन संभव है, प्रमोशन उनको मिल सकता है और उनकी आय में भी जो नौकरी पेशा करने वाले जातक हैं उनकी आय में भी अतिरिक्त आय के जो अतिरिक्त अन्य स्रोत हैं वह भी बनते हुए दिख रहे हैं।
संचित धन में वृद्धि होते हुए दिख रही है। जो संचित धन है, जो जमा किया जमा पूंजी है, उसमें भी वृद्धि के योग बन रहे हैं। और सप्ताह के उत्तरार्ध में जो है संतान से जुड़ा कोई सुसमाचार भी आपको मिल सकता है। तो संतान से जुड़ा हुआ कोई अच्छा समाचार आपको मिल सकता है, जिससे घर में खुशियों का माहौल बना रहेगा, जिससे आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल बनेगा, अच्छा माहौल आपके घर में बन पाएगा। प्रेम प्रसंग के लिए यह सप्ताह जो है बहुत अनुकूल है, अनुकूल रहने वाला है। एक दूसरे के प्रति प्रेम के में जो है आकर्षण में वृद्धि होते हुए दिख रही है। एक दूसरे के प्रति प्रेम में आकर्षण आप दोनों को होगा, उसमें वृद्धि होते हुए दिख रही है। और अविवाहित लोगों का विवाह भी जो है इस सप्ताह तय हो सकता है। कर्क राशि के जो जातक अविवाहित हैं उनका विवाह भी जो है इस सप्ताह जो है होना संभव है, वह उनका विवाह भी इस सप्ताह हो सकता है। वैवाहिक जीवन आपका सुखमय बना रहेगा। जो कर्क राशि के जातक वैवाहिक जीवन में है, विवाह जिनका हो चुका है, तो वैवाहिक जीवन जो है उनका सुखमय बना रहेगा, वैवाहिक जीवन जो है अच्छा बना रहेगा। घर परिवार के साथ किसी पर्यटक स्थल की यात्रा के जाने के योग दिख रहे हैं। अपने घर वालों के साथ, परिवार वालों के साथ जो है किसी स्थान पे या किसी पर्यटन स्थान पे या किसी देव स्थान पे जाने के आपके योग बन रहे हैं। कोई यात्रा में भी आप जा सकते हैं, तो यह शुभ योग बन रहे हैं। अब बात करते हैं कि कर्क राशि के जातकों को इस सप्ताह क्या उपाय करना है जिससे इस सप्ताह को आप और भी आनंददायी बना सकते हैं। तो उपाय आपको क्या करना है कि प्रतिदिन जो है देवी दुर्गा की आपको पूजा करनी है और दुर्गा चालीसा का ही आपको पाठ करना है। माँ भगवती का प्रतिदिन पूजन करें और दुर्गा चालीसा का आपको पाठ करना है। और किचन में जब भी आप रोटी बनाएं तो पहली रोटी आपको गाय को देनी है, गाय के लिए खाने के लिए आपने निकालनी है, गाय को वह रोटी आपने देनी है। तो इस सप्ताह को जो है अगर आप यह उपाय करेंगे तो इस सप्ताह को आप आनंददायी बना सकते हैं और यह सप्ताह जो है आपके लिए बहुत सुफलदायी हो जाएगा। तो यह उपाय आपको जरूर करना है जिससे आपका यह सप्ताह आनंददायी हो और कर्क राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह जो है सुफलदायी हो। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करेंगे। आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर अवगत कराएं। वीडियो अच्छा लगा तो इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़े हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो पुनः पुनः अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए जय माता दी। मां भगवती आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें। हर हर महादेव शंभो।